Hello friends, this is Chetan. News ये है कि रिसेंटली Singapore Airlines का एक प्लेन एयर टर्बुलेंस का शिकार हो गया। सिर्फ तीन ही मिनट में प्लेन सैंतीस हजार फीट की ऊंचाई से गिरकर इकतीस हजार फीट तक आ गया। टर्बुलेंस के टाइम प्लेन को बहुत सारे झटके लगे। आप ये वीडियो देखिए, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन काम चल जाएगा। बहुत ही खतरनाक ही हादसा था जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई और तीस से ज़्यादा लोग घायल हैं। समझेंगे क्या है पूरी न्यूज़, एयर टर्बुलेंस क्या होता है, ये घटना क्यों हो जाती है, ये टर्बुलेंस कितने खतरनाक हो सकते हैं, क्या टर्बुलेंस की वजह से प्लेन क्रैश हो सकता है, पायलट टर्बुलेंस से कैसे निपटते हैं, बहुत कुछ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले समझते हैं एक्चुअली हुआ क्या। कहानी ये है कि Singapore Airlines की Boeing triple seven three double zero E R flight London से सिंगापुर के लिए उड़ान भरती है। यह है London और यहाँ से फ्लाइट आती है और यह है सिंगापुर। यहाँ पर इसे पहुंचना था। फ्लाइट में दो सौ ग्यारह पैसेंजर और अठारह क्रू मेंबर्स थे। टेक ऑफ के दस घंटे बाद फ्लाइट म्यांमार के एयर स्पेस में इंटर करती है और सैंतीस हजार फीट पर खराब मौसम की वजह से एयर टर्बुलेंस में फंस जाती है। इस टाइम बहुत सारे इसे झटके लगते हैं। सिर्फ तीन ही मिनट के अंदर सैंतीस हजार फीट की ऊंचाई से प्लेन इकतीस हजार फीट की ऊंचाई तक आ गया। बड़ी बात यह है, जब ऊंचाई कम हो रही थी उस टाइम पैसेंजर्स को सीट बेल्ट पहनने की वार्निंग नहीं दी गई थी, जिसके चलते बहुत सारे पैसेंजर्स अपनी सीट पर उछल गए और उनका सिर लगेज कंटेनर से टकरा गया। कई लोगों को चोट लगी और एक पैसेंजर की मौत भी हो गई थी। इसके बाद फ्लाइट को बैंकॉक डाइवर्ट किया गया और यहाँ के स्वर्ण भूमि एयरपोर्ट में इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई। प्लेन की लैंडिंग के तुरंत बाद एम्बुलेंस की कई गाड़ियां एयरपोर्ट पर पहुंची। जो लोग घायल हो गए थे उन्हें पास के हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया। लेकिन आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि टर्बुलेंस आखिर होता क्या है, है ना? देखिए, प्लेन में टर्बुलेंस का मतलब हलचल होता है। जब प्लेन उड़ता है तो हवा उसकी उड़ने में मदद करती है, लेकिन जब हवा के बहाव में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्लेन जोर-जोर से हिलने लगता है, उसमें झटके लगना शुरू हो जाते हैं, प्लेन ऊपर नीचे होने लगता है। आप इस इमेज को देखिए, पहली सिचुएशन बिना टर्बुलेंस के साथ है। आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं कि प्लेन सही से चल रहा है। दूसरी सिचुएशन टर्बुलेंस के साथ में है। आप देख सकते हैं कि प्लेन किस तरह डगमगा रहा है। यानी कह सकते हैं कि किसी भी प्लेन को उड़ने के लिए ये जरूरी है कि इसके विंग के ऊपर और नीचे जो हवा बहती है, जो हवा चलती है, वो ठीक हो, वो नॉर्मल रहे। लेकिन अगर इनमें कोई प्रॉब्लम आती है तो प्लेन्स को टर्बुलेंस का शिकार होना पड़ता है। फ्रेंड्स, टर्बुलेंस तीन तरह के होते हैं, हल्के, मीडियम और खतरनाक। हल्के टर्बुलेंस में एक मीटर तक प्लेन ऊपर नीचे होता है और पैसेंजर को इसमें पता भी नहीं चलता।
मीडियम टर्बुलेंस में प्लेन तीन से छह मीटर तक ऊपर नीचे होता रहता है। इसमें लोगों को पता चल जाता है क्योंकि कुछ सामान ऊपर नीचे होने लगते हैं। और फिर होते हैं डेंजरस टर्बुलेंस। इसमें प्लेन 30 मीटर तक ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर सीट बेल्ट ना लगाए जाएं तो पैसेंजर के साथ बड़ी घटना हो सकती है। आपका क्वेश्चन ये होगा कि एयर टर्बुलेंस होते क्यों हैं, ये घटनाएं हो क्यों जाती हैं? देखिए, अगर हवा की स्पीड और उसकी डायरेक्शन रैपिडली चेंज हो जाती है तो इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है। दूसरी बात, जब वायुदाब या यूं कहें कि एयर मास के टेम्परेचर में अचानक बदलाव आ जाता है तब भी ऐसा हो जाता है। तीसरी बात, जब हवा पहाड़ों पर बहती है तो ये पहाड़ों से टकराती है और तब भी टर्बुलेंस की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। इसके अलावा आप देखो तो जब बड़े-बड़े तूफान आते हैं या साइक्लोनिक एक्टिविटी होती है तो ये सभी कहीं ना कहीं वायुदाब को प्रभावित करती है और हवा के बहाव में प्रॉब्लम करते हैं। लेकिन सवाल सेफ्टी का है, एयरलाइंस इन चीज़ों से कैसे निपटती है? देखिए, उड़ान भरने से पहले पायलट्स को सभी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाती है। टर्बुलेंस के टाइम प्लेन की स्पीड के साथ-साथ उसकी ऊंचाई भी कम कर सकते हैं। क्रू मेंबर्स को टर्बुलेंस से निपटने की ट्रेनिंग दी जाती है। टर्बुलेंस कभी भी आ सकते हैं, इसलिए सभी लोगों को सीट बेल्ट लगाने की सलाह दी जाती है। बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या टर्बुलेंस की वजह से प्लेन क्रैश हो सकता है? देखिए, मॉडर्न टेक्नोलॉजी के बेहतर होने से टर्बुलेंस की वजह से जो प्लेन क्रैश होते हैं उनकी संभावना अब काफ़ी कम रह गई, लेकिन फिर भी आशंका बनी रहती है। उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका की एयर फ्लाइट 1016 टर्बुलेंस में फंस गई थी और लैंडिंग के समय क्रैश हो गई, और जब ये हादसा हुआ तो इसमें सैंतीस लोगों की मौत हो गई थी। इसी तरह का हादसा उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, जब अमेरिका की फ्लाइट 1420 टर्बुलेंस के बाद लैंडिंग के टाइम एयरपोर्ट के रनवे से आगे निकलकर क्रैश हो गई थी। इस हादसे में 11 लोग मर गए थे। लेकिन सबसे खतरनाक घटना 2001 में घटी थी, जब अमेरिकन एयरलाइंस की फ्लाइट 587 टेक ऑफ के थोड़ी ही देर बाद क्रैश हो गई थी। इसमें जितने भी पैसेंजर थे वो सभी मर गए थे। हालांकि मॉडर्न प्लेन इस तरह से बनाए जाते हैं कि ये हर तरह के टर्बुलेंस को झेल सके। एक इंटरेस्टिंग बात आपको बताता हूँ, और वो ये कि क्लाइमेट चेंज की एक्टिविटी के चलते एयर टर्बुलेंस की घटना काफ़ी बढ़ गई। ब्रिटेन की रीडिंग यूनिवर्सिटी ने एक स्टडी में ये पाया कि 1980 से 2020 के बीच नॉर्थ अटलांटिक रूट पर टर्बुलेंस के मामले में पचपन फीसदी की वृद्धि हुई है। इस स्टडी में ये भी बताया गया कि इसके पीछे का जो मेन रीजन है वो कार्बन एमिशन है, और जिस तरह से पूरी दुनिया में कार्बन उत्सर्जन हो रहा है उसने पूरी दुनिया की जलवायु को प्रभावित किया है। आपने ये बात नोटिस की होगी कि अब बिना टाइम बारिश होने लगती है, साइक्लोन भी ज़्यादा आने लगे हैं, हीट वेव्स ने तो पूरी दुनिया को चौंका दिया, और इन सभी का असर वायुमंडल पर पड़ता है। एक्सपर्ट का यही मानना है कि आसमान जितना साफ रहेगा, नॉर्मल रहेगा, टर्बुलेंस से बचने की संभावना उतनी ही ज़्यादा रहेगी। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.